नमस्कार, जय जोहार संगवारी। सनातन संस्कृति में दान देने की परंपरा हजारों साल से चली आ रही है। राजा बलि ने तीन लोक भगवान विष्णु को दान कर दिया था। इसी तरह कर्ण ने भी अपना कवच कुंडल दान करके कर्ण महादानी कहलाए। बार्बरिक ने भी अपना शीश प्रदान किया और बाद में खाटू श्याम जी के रूप में पूजे गए। दान करना हमारी संस्कृति है। छत्तीसगढ़ में भी पौष माह के पूर्णिमा तिथि पर हर घर में दान देने की परंपरा निभाई जाती है। इस दिन कोई भी मांगने आए उसे कुछ ना कुछ देकर विदा किया जाता है। दान देने का यह पर्व छेरछेरा के नाम से जाना जाता है। धान का कटोरा कहलाने वाला छत्तीसगढ़ एक कृषि प्रधान प्रदेश है। यहाँ ज्यादातर किसान वर्ग के लोग निवास करते हैं और कृषि ही जीविकोपार्जन का मुख्य साधन है। यही वजह है कि कृषि आधारित जीविकोपार्जन और जीवन शैली ही अन्नदान का पर्व छेरछेरा मनाने का प्रेरणा देता है। छत्तीसगढ़ का लोगों का मानना है कि दान करने से धन की शुद्धि होती है। यह सही भी है, हमारी सनातन संस्कृति भी यही कहती है। अब तो मान लो भाइयों, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। छेरछेरा त्योहार की कहानी बहुत ही रोचक है। यह त्योहार हर साल पौष माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। लोगों की मान्यता है कि इस दिन दान करने से घर में अनाज की कमी नहीं होती। कौशल प्रदेश के राजा कल्याण साय करीब आठ साल तक राज्य से दूर रहे और शिक्षा लेने के बाद रतनपुर आए तो प्रजा को इसकी खबर लगी। इस बात से सारी प्रजा बहुत उत्साहित थी और हर कोई लोकगीत और गाजे बाजे के धुन पर नाच रहे थे। राजा की अनुपस्थिति में उनकी पत्नी रानी फुलकेना ने राजकाज संभाला था। रानी फुलकेना राजा के आने से सोना चांदी के सिक्के प्रजा, प्रजा को देना चालू कर दिया। राजा कल्याण साय ने उपस्थित राजाओं को निर्देश दिया कि आज के दिन हमेशा त्योहार के रूप में मनाया जाएगा और इस दिन अन्न और धन दान किया जाएगा। इस त्योहार पर एक और कहानी प्रचलित है। एक समय धरती पर घोर अकाल पड़ा। यहाँ अन्न, फल, फूल और औषधि नहीं उपज पाई। इससे मनुष्य के साथ साथ जीव जंतु सभी हलकान हो गए और सभी में त्राही त्राही मच गई। ऋषि मुनि और आमजन भूख से थर्रा गए। तब सभी ने मिलकर आदि देवी शक्ति शाकंभरी देवी को पुकारा। शाकंभरी देवी प्रकट हुई और अन्न, फल, फूल और औषधि के भंडार दे गई। इससे ऋषि मुनि समेत सभी आमजनों का भूख और दर्द दूर हो गया। इसी की याद में छेरछेरा मनाए जाने की बात कही जाती है। ऐसे कहते हैं कि त्योहार के दिन हर देवी या हर माता के अंदर शाकंभरी देवी मौजूद रहती है, जो आपको धन देती है। अगर इस दिन आपके दरबार के आसपास या आपके दरवाजे के आसपास Chher chhera Chherchhera, माई कोठी का धान का हेरते हेरा जैसे शब्द सुनाई दे तो हैरान होने की जरूरत नहीं है। बस मुट्ठी भर अनाज बच्चों को दान कर देना।
जब तक आप दान नहीं करेंगे तब तक वे आपके दरवाजे से हटेंगे नहीं और कहते रहेंगे, अरन बरन कोदो करन, जब भे देबे तब भे टरन। मतलब जब आप दान देंगे तभी हम यहां से जाएंगे। जो भिक्षा मांगता है वह ब्राह्मण कहलाता है और भिक्षा देने वाले को इस दिन देवी बोलते हैं। इस दिन लोग अपने अपने घरों पर देवी देवताओं का पूजा भी करते हैं। भाइयों, यही है हमारे धर्म की खूबसूरती, जहां पर लोग ऊंच नीच, भेदभाव, अमीरी गरीब भूलकर एक दूसरे के घर पर छेरछेरा मांगने जाते हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर छेरछेरा का उत्सव मनाते हैं। और यह त्यौहार हमें प्रकृति से भी जोड़ती है। तो यही खूबसूरती है हमारे धर्म की। कुछ विधर्मी आज कुछ कुरीतियों को लेकर हमारे धर्म को तोड़ने पर जुड़े हुए हैं। वे लोगों को बरगला रहे हैं खुलेआम सार्वजनिक मंच पर और बोल रहे हैं कि इस देवता को मत मानो, उस देवता को मत मानो। अरे कुरीति किस धर्म पे नहीं है, सभी धर्मों पे है। इसका यह मतलब नहीं कि आप गाली दो, आप लोगों को बरगलाओ। अरे उन लोग तो अपनी संस्कृति भी भूल गए हैं। जैसे सुअर को हर जगह गंदगी दिखती है, ऐसे वे लोग हैं जो सिर्फ गंदगी देखना चाहते हैं और अपना स्वार्थ पूर्ति के लिए लोगों को बरगला रहे हैं। लेकिन हमारी संस्कृति कभी खत्म नहीं होगी। जय हिंद, जय भारत।